अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। Exercise 10.1 शुरू करने जा रहे हैं, लेकिन उससे पहले कुछ थोड़ा सा देख लेते हैं कि कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट आपके जो जहन में होने चाहिए, जो कि आप प्रीवियस क्लासेस में पढ़कर आ चुके हैं, उनको डिस्कस कर लेते हैं पहले। अच्छा भाई, trigonometric ratios की अगर मैं बात करूं तो आपको याद होगा कि आपने प्रीवियस क्लास में पढ़ा था कि हमारे पास अगर एक राइट एंगल ट्राइंगल हो तो उस राइट एंगल ट्राइंगल के अंदर एक एंगल 90 का होता है, इसलिए इसको हम उसको राइट एंगल ट्राइंगल कहते हैं। तो उसकी हम साइड्स का अगर रेशो ले लें, फॉर एग्जांपल मेरे पास अगर ये एंगल थीटा मैं यहाँ पे कंसीडर कर रहा हूँ तो इसकी अपोजिट साइड को मैं परपेंडिकुलर कहता हूँ और इसकी एडजेसेंट साइड को मैं बेस कहता हूँ। और एक जो एंगल थीटा जो एक स्लोप बना रहा होता है हमारे पास, उस जो साइड होती है वो जो टेढ़ी वाली साइड होती है जिसका एक स्लोप होता है, जिसका थीटा के साथ स्लोप बन रहा होता है, उस साइड को बेटा हम क्या कहते हैं, हाइपोटेनस कहते हैं। तो ये तो हमने सीखा था प्रीवियस क्लास के अंदर कि साइड्स का नाम क्या होते हैं। और इसके अलावा फिर ratios की अगर बात करें कि परपेंडिकुलर और हाइपोटेनस को अगर मैं डिवाइड कर दूं इस रेशो के साथ, तो मेरे पास जो आने वाली जो ट्रिग्नोमेट्रिक रेशो है उसको हम कहते हैं साइन थीटा। और अगर मेरे पास क्या हो, बेस अपॉन हाइपोटेनस की रेशो हो तो उस, उस रेशो को हम कहते हैं कॉस थीटा यानी कोसाइन थीटा। और इसके अलावा मेरे पास अगर परपेंडिकुलर अपॉन बेस की रेशो हो, इस रेशो को हम कहते हैं टेंजेंट थीटा या टेन थीटा। सिमिलरली इनके हमारे पास क्या होते हैं, रेसिप्रोकल्स भी होते हैं। जैसे मुझे पता है कि साइन थीटा का रेसिप्रोकल क्या होता है, वन अपॉन कॉसेक थीटा होता है। इसी तरह से कॉस थीटा का मेरे पास रेसिप्रोकल क्या होता है, वन अपॉन सीकेंट थीटा या सेक थीटा भी कहते हैं उसको। और इसी तरह से मेरे पास टेन थीटा का रेसिप्रोकल क्या होता है, वन अपॉन कॉट थीटा। ठीक है स्टूडेंट्स, इसके अलावा हमने कुछ trigonometric Identities पढ़ी होंगी, अगर आपको याद हो थोड़ा सा उनको भी देख लेते हैं। उसके बाद फिर हम एक्सरसाइज से बढ़ने से पहले जो बेसिक चीज़ें हैं हमारे जहन में होनी चाहिए। क्या थी trigonometric Identities कुछ, जैसे फॉर एग्जांपल है मेरे पास क्या, sine square theta plus cos square theta equal to one, तो ये हमने प्रीवियस क्लास में पढ़ा हुआ था। इसके अलावा मेरे पास क्या है, for example one plus tan square theta equal to sec square theta. ठीक है स्टूडेंट्स, और इसके अलावा मेरे पास हो गया एक और, मेरे पास एक आइडेंटिटी थी क्या कि अगर टेन थीटा को मुझे फाइंड करना है और मेरे पास क्या गिवन हो, सिर्फ साइन थीटा और कॉस थीटा गिवन हो, तो मैं उसको अगर डिवाइड कर दूं मेरे पास आने वाला जो रेशो है उसको वो टेन थीटा के बराबर होगी। इसको आप वेरीफाई भी कर सकते हैं। अगर आप साइन थीटा की रेशो और कॉस थीटा की रेशो को डिवाइड कर दें, आने वाली रेशो आपका क्या होगी, perpendicular upon base and that is equal to tan theta. अच्छा, ये तो हमारे पास trigonometric ratios हो गई। अभी हम बात करते हैं कि हमारे पास क्या हो, एक पॉइंट है, फ़र्ज़ करें मैं कहता हूँ मेरे पास एक पॉइंट है यानी कि एक्स एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस में लाई कर रहा है, एक मूविंग पॉइंट है फॉर एग्जांपल इसको यहाँ पर है, तो इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे? इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स होंगे पी पॉइंट रिप्रेजेंट कर रहा है एक्स कॉमा वाई। ठीक है स्टूडेंट्स, तो इस पॉइंट का ओरिजिन के साथ एक पोजीशन वेक्टर बन रहा होगा। इसको हम अगर बनाएं यहाँ से, यहाँ से लेके यहाँ तक, ठीक है स्टूडेंट्स, तो इससे मेरे पास क्या होगा, ऑब्वियसली मेरे पास एक एंगल बन रहा होगा थीटा, यहाँ पर एंगल आ गया मेरे पास थीटा। अब हम बात समझने की कोशिश करें quadrants वगैरह की। अब ये पॉइंट यहाँ पर लाई कर रहा है तो यहाँ पर क्या होता है, एक्स एक्सिस पॉजिटिव और वाई एक्सिस पॉजिटिव, तो पॉइंट के जो दोनों कोऑर्डिनेट्स हैं क्या होते हैं, पॉजिटिव कॉमा पॉजिटिव होते हैं। तो मैं इसको ज़रा लिख देता हूँ, पॉजिटिव कॉमा पॉजिटिव। एक्सरसाइज शुरू करने से पहले कुछ हमें ये चीज़ें आनी चाहिए तो उनको सीख लेते हैं, फिर हम आगे एक्सरसाइज को शुरू करेंगे। यहाँ पर मेरे पास अगर कोई पॉइंट लाई करेगा इसमें, इस वाले रीजन में एक्स वाई प्लेन पर, यहाँ पर एक्स क्या होता है, नेगेटिव होता है, नेगेटिव एक्स एक्सिस, तो एक्स की वैल्यू पॉजिटिव होती है और वाई की वैल्यू क्या होती है, एक्स की नेगेटिव और वाई की पॉजिटिव। और अगर कोई पॉइंट मेरे पास यहाँ पे इस रीजन में लाई करेगा जहाँ पर एक्स भी नेगेटिव है वाई भी नेगेटिव है, so therefore negative comma negative, कोई भी पॉइंट को मुझे लोकेट करना होगा तो उसका एक्स भी नेगेटिव होगा वाई भी नेगेटिव होगा। और अगर मुझे किसी पॉइंट को लोकेट करना हो जो इस रीजन में आ रहा हो, इस वाले में, यहाँ पर इस रीजन में मेरे पास क्या होता है, एक्स पॉजिटिव होता है और वाई क्या होता है, नेगेटिव होता है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो यहाँ पर अगर बात करूँ मेरे पास क्या है, x positive y x positive, फर्ज कर लें मेरे पास क्या है, यहाँ से लेके यहाँ तक क्या लेंथ इसकी क्या है, length r equal to one unit है, आर इक्वल टू वन। यहाँ से अगर मैं इसको ड्रॉ करूँ तो ये लेंथ मेरे पास क्या हो जाएगी, वाई हो जाएगी, बिकॉज ये वाई जो कोऑर्डिनेट इसका है। और यहाँ से यहाँ तक की जो लेंथ होगी वो क्या होगी, यहाँ से यहाँ तक की लेंथ वो मेरी होगी एक्स। ठीक है स्टूडेंट्स, अब थीटा के लिहाज से मेरे पास अगर मुझे साइन की रेशो मालूम करनी हो तो साइन रेशो क्या होगी, sine theta equal to perpendicular upon hypotenuse. Perpendicular क्या है, वाई, तो वाई अपॉन एक्स क्या, वाई अपॉन हाइपोटेनस क्या है, r equal to one, r and that is equal to y upon one, और जो बराबर होगा वाई के। इस तरह से अगर मैं कॉस की रेशो मालूम करना चाहता हूँ, कॉस थीटा इक्वल टू क्या होता है, बेस अपॉन हाइपोटेनस, बेस क्या है x, x upon r, x upon r equal to यहाँ पे मेरे पास क्या हो गया, x upon one and that is equal to x. ठीक है स्टूडेंट्स, अब यहाँ से लेके यहाँ तक का जो रीजन है, इस एक्स से लेकर यहाँ तक जो भी एंगल बनेगा वो आपको पता होगा कितना एंगल बनेगा, जीरो से लेकर नाइन्टी तक। जब मैं यहाँ से एंगल शुरुआत करूँगा, फॉर एग्जांपल मैं अगर सर्कल को मुकम्मल करता हूँ तो यहाँ से यहाँ तक अगर एक सर्कल मुकम्मल करता हूँ, मेरे पास मुझे पता है कि एंगल कैसे होंगे। यहाँ से मैं यहाँ तक पहुँचूँगा तो ये एंगल मेरे पास क्या होगा, नाइन्टी तक का होगा। ठीक है, पहला एंगल क्या होगा, नाइन्टी। फिर नाइन्टी के अंदर मजीद नाइन्टी ऐड करूँ तो यहाँ तक आते हुए वन एट्टी हो जाएगा, और वन एट्टी से मजीद आगे तक बढ़ूंगा तो मेरे पास यहाँ तक क्या हो जाएगा, one eighty plus ninety, two seventy हो जाएगा। और यहाँ से आगे तक जाते हुए मेरे पास two seventy plus ninety that is equal to three sixty. तो इस तरह से एक सर्किल मुकम्मल होता है और जिसका पूरा जो एंगल बनता है मुकम्मल सर्किल का एंगल कितना होता है, थ्री सिक्सटी डिग्री होता है। तो ये जो हमने एक्स वाई एक्सिस के अंदर इसको ड्रॉ किया हुआ है, तो फर्स्ट जीरो से लेकर नाइन्टी तक का जो एंगल होता है इसको हम कहते हैं first quadrant. Let I change the colour, that is called first quadrant. ये कहलाता है मेरे पास सेकंड क्वाड्रेंट, ये मेरे पास कहलाता है थर्ड क्वाड्रेंट। ठीक है, नाइन्टी नाइन्टी के अंदर हमने सब एंगल्स को डिवाइड कर दिया, और ये मेरे पास कहलाता है fourth quadrant. So it's mean that कि फर्स्ट क्वाड्रेंट में मेरे पास क्या होगा, एंगल थीटा जो होगा वो जीरो से नाइन्टी के बिटवीन होगा। फिर सेकंड क्वाड्रेंट में क्या हो जाएगा, नाइन्टी से लेकर वन एटी तक होगा, सबका जो रेशियो होगा नाइन्टी का होगा, मतलब नाइन्टी का डिफरेंस होगा सब में। और फिर क्या होगा, वन एटी से लेकर थीटा कहाँ तक होगा, टू सेवेंटी तक, और फिर थीटा कहाँ तक होगा, टू सेवेंटी से लेकर थ्री सिक्सटी तक। ठीक है स्टूडेंट्स, अब मुझे पता है यहाँ पर क्या है, यहाँ पे थीटा की वैल्यू क्या होगी, जीरो से लेकर नाइन्टी तक, बिकॉज एक्स और वाई की सारी वैल्यूज क्या हैं, पॉजिटिव हैं, तो साइन थीटा बराबर है वाई के और कॉस थीटा बराबर है एक्स के, तो साइन भी पॉजिटिव होगा और कॉस भी पॉजिटिव होगा। और मुझे ये पता है कि टेन थीटा, टेन थीटा को हम कैसे लिख सकते हैं, tan theta equal to sine theta upon cos theta, और साइन की वैल्यू क्या है, वाई है, और कॉस की वैल्यू क्या है, एक्स है। सो देयरफॉर तो it's mean that first quadrant के अंदर एक्स और वाई पॉजिटिव होते हैं, इसका मतलब क्या होगा कि यहाँ पर फर्स्ट क्वाड्रेंट में साइन की तमाम एंगल के ऊपर साइन की वैल्यू क्या होगी, पॉजिटिव होगी। तो यहाँ पर मेरे पास तमाम ratios क्या होंगी, पॉजिटिव होंगी। ठीक है स्टूडेंट्स, फर्स्ट क्वाड्रेंट में all trigonometric ratios will be positive. Second quadrant की जब मैं बात करूंगा, यहाँ पे नेगेटिव क्या है, एक्स नेगेटिव है लेकिन वाई पॉजिटिव है, सो देयरफॉर तो साइन यहाँ पर क्या होगा, वाई पॉजिटिव है, तो यहाँ पे साइन जो होगी इस ratio, sine will be, sine theta will be positive.
तो साइन पॉजिटिव है लेकिन एक्स नेगेटिव का मतलब कि कॉस नेगेटिव है, और कॉस नेगेटिव होगा तो यहाँ पर आप नेगेटिव वैल्यू पुट करेंगे, टेन भी नेगेटिव हो जाएगा। तो यहाँ सेकंड क्वाड्रेंट में सिर्फ और सिर्फ साइन पॉजिटिव होता है। थर्ड क्वाड्रेंट की अगर बात करें, थर्ड क्वाड्रेंट में मेरे पास क्या है, एक्स भी नेगेटिव वाई भी negative. It's mean that X negative का मतलब कि कॉस नेगेटिव और वाई नेगेटिव का मतलब क्या है, साइन नेगेटिव। और अगर मैं यहाँ पुट करूँ, वाई भी नेगेटिव पुट करूँ और एक्स भी नेगेटिव पुट करूँ, तो टेन की वैल्यू क्या आ जाएगी, नेगेटिव से नेगेटिव कैंसिल आउट हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा मेरे पास, ये टेन की वैल्यू पॉजिटिव हो जाएगी। इट्स मीन दैट यहाँ पर मेरे पास क्या होता है, टेन की जो वैल्यू होती है वो पॉजिटिव होती है। अगर फोर्थ क्वाड्रेंट की बात करें, यहाँ पर एक्स की वैल्यू पॉजिटिव होती है और वाई की वैल्यू क्या होती है, नेगेटिव होती है। सो देयरफॉर एक्स की वैल्यू पॉजिटिव होने का मतलब क्या है, कॉस पॉजिटिव हो गया, और यहाँ पे मेरे पास क्या हो जाएगा, कॉस पॉजिटिव हो गया, तो साइन की वैल्यू नेगेटिव है, तो यहाँ पर अगर आप पुट करेंगे तो negative upon positive that will be equal to negative, so it's mean that tan भी यहाँ पे नेगेटिव हो गया। तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में मेरे पास तमाम की तमाम trigonometric ratios क्या होती हैं, पॉजिटिव होती हैं। सेकंड क्वाड्रेंट में मेरे पास सिर्फ साइन की जो रेशियो होती है पॉजिटिव होती है। थर्ड क्वाड्रेंट में मेरे पास क्या होता है, सिर्फ टेन की रेशियो पॉजिटिव होती है। फोर्थ क्वाड्रेंट में मेरे पास क्या होता है, कॉस की रेशियो पॉजिटिव होती है, बाकी सब के सब क्या होती है, नेगेटिव होती है। इसको हम एक सेंटेंस के जरिए भी लिख सकते हैं। You can remember them by this sentence, a silver tea cup. आ का मतलब फर्स्ट क्वाड्रेंट, फर्स्ट क्वाड्रेंट में तमाम के तमाम पॉजिटिव, सिल्वर एस से शुरू हो रहा है तो इसका मतलब कि सिर्फ साइन पॉजिटिव। सेकंड क्वाड्रेंट में टी टेन से शुरू हो रहा है, टी से टेन यहाँ पॉजिटिव, कॉस पॉजिटिव। तो इस तरह से हम इन सब की सब की trigonometric ratios की वैल्यूज को चेक कर सकते हैं, कौन सी वैल्यू कहाँ पर पॉजिटिव होगी, कहाँ पर नेगेटिव होगी। अगर आप वेरीफाई करना चाहें तो आप कैलकुलेटर उठाएं, कैलकुलेटर में क्या पुट करें, जीरो से लेकर नाइन्टी तक सबकी वैल्यूज निकाल लें, सबकी सब क्या होंगी, पॉजिटिव होंगी। फिर क्या नाइन्टी से लेकर वन एटी तक अगर आप वैल्यूज को पुट करना शुरू करें, जैसे साइन वन हंड्रेड टेन फाइंड करें, साइन वन फिफ्टी फाइंड करें, तो सबकी सब नाइन्टी से वन एटी के दरमियान क्या होंगी, पॉजिटिव होंगी। लेकिन अगर आप कॉस वन टेन फाइंड करें, कॉस वन फिफ्टी मालूम करें तो नेगेटिव होगा। इस तरह से यहाँ पर टेन की अगर आप वैल्यू मालूम करें, टेन की वैल्यू वन एटी और टू सेवेंटी थर्ड क्वाड्रेंट में मालूम करें तो पॉजिटिव आएगी। जैसे आप टेन टू फिफ्टी मालूम कर लें, टेन टू ट्वेंटी मालूम कर लें, सबकी सब क्या होंगी, पॉजिटिव होंगी। लेकिन साइन और कॉस की क्या होंगी, नेगेटिव होंगी। You can use calculator and you can easily simplify them.
ओके स्टूडेंट्स, अभी हम Exercise 10.1 के सोल्यूशन की तरफ बढ़ते हैं। तो सोल्यूशन से बढ़ते हुए जैसे क्वेश्चन नंबर 1 है, पहले मैं क्वेश्चन लिख लेता हूँ फिर आपको बताता हूँ उधर क्या करना है इसमें। क्वेश्चन नंबर 1 क्या है, प्रूव दैट। इसका पार्ट 1 अगर देखें तो क्या है, cos 360 degree plus theta equal to cos theta. ठीक है स्टूडेंट्स, तो मुझे यहाँ पर प्रूव करना है कि cos 360 degree plus theta equal to cos theta के बराबर है, लेकिन कैसे प्रूव करूँ, बिकॉज मुझे पता है कि यहाँ पर 360 में मैं तो थीटा को ऐड ही नहीं कर सकता हूँ और ऐड भी नहीं कर सकता, तो फिर मैं कैसे प्रूव करूँ इसको। तो यहाँ पर बेटा मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे कुछ formulas को सीखना पड़ेगा। तो नए formulas यहाँ पे देख लेते हैं Exercise 10.1 में और थ्रू आउट हमारे पास यूज़ होंगे द formulas एज कि अगर मेरे पास क्या हो, किसी भी एंगल का सम हो, दो एंगल का सम हो या दो एंगल का डिफरेंस हो, तो उनके लिए हमारे पास formulas क्या होते हैं। तो ये हमारे पास हैं formulas कि अगर मेरे पास क्या हो, साइन के लिए दो एंगल का सम हो तो उसका फार्मूला अलग है, अगर साइन के लिए दो एंगल का डिफरेंस हो तो उसका फार्मूला अलग है। सिमिलरली कॉस के लिए भी इस तरह से हमारे पास कॉस अल्फा प्लस बीटा के दो एंगल का सम और डिफरेंस के लिए टेन अल्फा प्लस बीटा और टेन अल्फा माइनस बीटा। तो ये सब के सब formulas जो हैं हमारे चैप्टर नंबर 10 में यूज़ होंगे। तो इन formulas को आप कहीं ज-, किसी अच्छी जगह पे नोट कर लें सही पे, और फिर हम इसका सोल्यूशन करना शुरू करते हैं एक्सरसाइज का। ठीक है स्टूडेंट्स, तो यहाँ पर मेरे पास क्या है, दो एंगल का सम है, तो उसके लिए फॉर्मूला होता है मेरे पास। फॉर्मूला क्या है, वी नो दैट कॉस, पहले मैं लेफ्ट हैंड साइड लेके चलता हूँ बिकॉज मैं उसके जरिए सॉल्व करूंगा इसको। Left hand side equal to cos 360 degree plus theta. ठीक है स्टूडेंट्स, तो वी नो दैट फॉर्मूला मुझे क्या पता है कि अगर दो एंगल का सम हो कॉस में तो कॉस अल्फा प्लस बीटा बराबर होता है cos alpha cos beta minus sine alpha sine beta. ठीक है स्टूडेंट्स, तो ये formulas हैं जिनका प्रूव कोर्स का हिस्सा नहीं है, तो बस इनको हम पढ़ेंगे, तो you have to remember them. अच्छा भाई, तो इसके मुताबिक क्या हो जाएगा मेरे पास, ये this will be equal to cos alpha की जगह पे क्या आ जाएगा, because this is my alpha and this is my beta, alpha plus beta की जगह पर यह आ जाएगा। सो देयरफॉर कॉस अल्फा की जगह पे क्या आ जाएगा, 360 cos theta minus sine 360 sine theta. अब कॉस 360 मेरे पास क्या होता है, 1 होता है मेरे पास। ठीक है students, you can use calculator to verify this. क्यों, uh, cos 360 मेरे पास क्या होता है, 1 होता है, cos theta as it is आ गया, माइनस साइन 360 मेरे पास क्या होता है, 0 होता है, sine theta as it is आ गया, तो ये क्या हो जाएगा, कॉस थीटा हो जाएगा।
अच्छा, अब साइन 360, कॉस 360 वगैरह की वैल्यूज हमें अगर ज़ुबानी याद करनी हो तो उसके लिए क्या तरीका है, उसको भी देख लेते हैं। ओके स्टूडेंट्स, तो एक शॉर्टकट तरीका है आपके पास कि आपको कैलकुलेटर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जब भी मेरे पास क्या होगा, साइन या कोई मेरा एंगल जो होगा वो 90 का मल्टीपल होगा। जैसे अगर मेरे पास 90 का ऑड मल्टीपल होगा, जैसे आपके पास क्या है, ऑड में क्या नंबर्स होते हैं, one two sorry one one three five seven so on, इस तरह के नंबर अगर होंगे तो 90 को अगर आप 1 से मल्टीप्लाई करो तो साइन 90, साइन 90 प्लस का 1 आएगा। 90 को आप 3 से मल्टीप्लाई करो तो क्या आएगा, 270, तो साइन 270 माइनस का 1 आएगा। फिर 90 को अगर आप 5 से मल्टीप्लाई करो तो यानी कि ऑड मल्टीप्लाई करो तो आपके पास क्या आएगा, साइन, अ, 450, और फोर, 450 पे क्या आएगा, प्लस का 1 आएगा, एंड सो ऑन चलता रहेगा। जितने भी ऑड मल्टीपल्स होंगे सब पे साइन की वैल्यू या तो प्लस वन होगी या माइनस वन होगी, इस, इसी के अराउंड घूमती रहेगी, plus one minus one plus one one minus one आगे चलती रहेगी ऑल्टरनेट साइन के साथ। जबकि जितने भी अगर साइन, अ, 90 के जितने भी ऑड मल्टीपल्स होंगे उन सब पर कॉस की वैल्यू क्या होगी, जीरो होगी। आप वेरीफाई कर सकते हैं, कॉस 90 चेक करेंगे तो जीरो आएगा, कॉस 270 चेक करेंगे तो जीरो आएगा, कॉस 450 चेक करेंगे तो जीरो आएगा। इसी तरह से अगर एन क्या हो, इवन हो, तो 90 के जितने इवन मल्टीपल्स होते हैं वहाँ पे सब पे कॉस की वैल्यू क्या होती है, प्लस वन माइनस वन होती है, और साइन की वैल्यू क्या होती है, जीरो होती है। You can verify, you, uh, calculator इस्तेमाल कर सकते हैं आप वेरीफाई करने के लिए। अगर आप देखें कॉस जीरो टाइम 90 तो कॉस जीरो, कॉस जीरो आएगा आपके पास 1। फिर कॉस टू टाइम्स 90 कितना होता है, कॉस 180, कॉस 180 पे जाके चेक करेंगे तो माइनस वन आएगा। इस तरह कॉस फोर टाइम्स 90 तो फोर नाइन ज़ा थ्री थर्टी सिक्स, तो कॉस थ्री सिक्सटी वहाँ पर प्लस वन आएगा। तो इस तरह से ऑल्टरनेट साइन के साथ plus one minus one plus one minus one चलते रहेंगे, यू कैन रिमेंबर देम। इस तरह से साइन की वैल्यू सारी की सारी क्या होंगी, इवन मल्टीपल पे जीरो होंगी। साइन आप चेक कर लें जीरो, जीरो आएगा। साइन को आप चेक कर लें टू नाइन्टी ज़ा वन एट्टी, तो साइन वन एट्टी पे चेक कर लें जीरो आएगा, एंड सो ऑन। सब इवन मल्टीपल्स के ऊपर साइन की वैल्यू क्या होगी, जीरो होगी। इस तरह से आप इनको याद रख सकते हैं। तो हमें अगर आगे कहीं भी ज़रूरत पड़ती है तो हम ऑड और इवन का चक्कर याद रखेंगे जहन में, और विदाउट यूजिंग कैलकुलेटर हम इसको इजीली सॉल्व कर लेंगे। ठीक है स्टूडेंट्स, नेक्स्ट है इसका क्वेश्चन नंबर पार्ट 2। इसका क्या है मेरे पास, साइन 180 प्लस थीटा। तो लेफ्ट हैंड साइड लेके चलेंगे। लेफ्ट हैंड साइड मेरे पास क्या है, राइट पे क्या प्रूव करना है, माइनस का sine theta. Left hand side है मेरे पास साइन 180 प्लस थीटा। तो यूजिंग फॉर्मूला, तो फॉर्मूला क्या है मेरे पास, साइन अल्फा प्लस बीटा का फॉर्मूला क्या है मेरे पास, Sine alpha cos beta plus cos alpha sine beta. ठीक है स्टूडेंट्स, तो यहाँ पर आपके पास अल्फा बीटा क्या है, this is your alpha, this is your beta. तो देयरफॉर तो साइन 180 प्लस थीटा क्या हो जाएगा, साइन अल्फा की जगह पे क्या आ गया 180, कॉस बीटा की जगह पे क्या आ गया थीटा प्लस कॉस 180 और साइन बीटा की जगह पे साइन थीटा। तो इस तरह से मेरे पास क्या हो जाएगा साइन 180। साइन 180 क्या है, इवन मल्टीपल है 90 का, अगर आप देखें 2 मल्टीप्लाई बाय 90 तो क्या होते हैं 180 होते हैं। तो साइन इवन मल्टीपल होगा 90 का तो क्या होगा हमेशा 0 होगा, हमें कैलकुलेटर की जरूरत ही नहीं है। Cos theta plus cos even multiple है 90 का, ठीक है, 2 मल्टीप्लाई बाय 90, तो कॉस की वैल्यू कभी भी इवन मल्टीपल ऑफ 90 के ऊपर क्या होती है, या प्लस वन होती है या माइनस वन होती है। तो पहला इवन मल्टीपल क्या होता है 0 मल्टीप्लाई बाय 90, उस पर क्या होती है 1 होती है। दूसरा इवन मल्टीपल क्या होगा 2 मल्टीप्लाई बाय 90, इस पर क्या होगी माइनस वन होगी। तीसरे के ऊपर क्या होगी 4 मल्टीप्लाई बाय 90 पे क्या होगी, इस पे कॉस की वैल्यू क्या होगी दोबारा से प्लस वन होगी। इस तरह से 6 मल्टीप्लाई बाय 90 के ऊपर क्या होगी फिर माइनस वन होगी। इस तरह चलती रहेगी प्लस माइनस प्लस माइनस के अंदर। इस वक्त 2 मल्टीप्लाई बाय 90 का मतलब क्या है, सेकंड मल्टीपल के ऊपर है तो प्लस माइनस, यहाँ पर मेरे पास माइनस की 1 आएंगे। You can verify through calculator. And sine theta ये आ गया। सिंप्लीफाई करें, कॉस इंटू जीरो क्या हो जाएगा 0, तो माइनस का साइन थीटा बच गया। इस तरह से हमने इसकी राइट हैंड साइड को प्रूव कर दिया। ठीक है स्टूडेंट्स, अब इसी तरह से अगर मेरे पास का पार्ट 3 है, पार्ट 3 में क्या है आपके पास, tan 180 minus theta equal to minus का टेन थीटा। ठीक है स्टूडेंट्स, तो लेफ्ट हैंड साइड लेके चलते हैं। Left hand side equal to क्या है, टेन 180 माइनस थीटा। तो यहाँ पर भी क्या लगेगा, टेन अल्फा माइनस बीटा वाला फॉर्मूला लगेगा। तो टेन अल्फा माइनस बीटा वाला फॉर्मूला क्या है, we know that tan alpha minus beta is equal to tan alpha minus tan beta divide by 1 plus tan alpha tan beta. ठीक है students, so this will be equal to tan alpha minus tan beta क्या हो जाएगा, यहाँ पर अल्फा क्या है 180, तो tan 180 माइनस टेन बीटा क्या हो जाएगा theta divide by 1 plus tan 180 और टेन थीटा। ठीक है स्टूडेंट्स, अब टेन 180 किसके बराबर होगा, जीरो के, बिकॉज मुझे पता है कि टेन की वैल्यू क्या होती है, टेन बराबर होता है sine theta upon cos theta के। ठीक है स्टूडेंट्स, और मुझे पता है कि इवन मल्टीपल 180 के ऊपर साइन की वैल्यू क्या होती है, जीरो होती है, zero upon minus one, answer क्या आएगा, जीरो ही आएगा। And you can also use calculator here, zero minus tan theta divide by 1 plus, यहाँ पर भी टेन एटी वन, आ, जीरो आ गया यहाँ पर, इंटू टेन थीटा। ठीक है students, so this will become equal to minus का टेन थीटा न्यूमरेटर में, अपॉन में जीरो से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा जीरो, तो वन प्लस जीरो वन ही आएगा। तो ये मेरे पास आ गई right hand side and we have proved it. ठीक है स्टूडेंट्स, अब इसी तरह से इसका क्वेश्चन नंबर 4 क्या है, साइन 270 माइनस थीटा, तो वहाँ पे दोबारा से क्या लगेगा, साइन अल्फा माइनस बीटा का फॉर्मूला लगेगा, and you can prove easily. और इसका आपके पास क्या है, कॉट 270 प्लस थीटा। अच्छा कॉट वाला फॉर्मूला करवा देते हैं, इसका पार्ट नंबर ये है पार्ट नंबर 5। तो पार्ट नंबर 5 क्या है, cot 270 plus theta equal to minus tan theta, इसको करवा लेते हैं अभी। Part 5 cot 270 plus theta equal to minus का टेन थीटा। ठीक है स्टूडेंट्स, अब मुझे याद है कॉट का फॉर्मूला क्या होता है, लेफ्ट हैंड साइड लेके चलेंगे, left hand side equal to cot 270 plus theta. तो फॉर्मूला क्या है मेरे पास, we know that cot alpha plus beta is equal to cot alpha cot beta minus 1 divide by cot alpha plus cot beta. ठीक है स्टूडेंट्स, तो इन सब वैल्यूज को पुट कर दें फॉर्मूला के अंदर, तो कॉट अल्फा की वैल्यू क्या हो जाएगी, कॉट अल्फा की जगह पे क्या आ जाएगा 270 और कॉट बीटा की जगह पे क्या आ जाएगा, theta minus one divide by cot 270 plus cot beta equal to cot theta. ठीक है स्टूडेंट्स, अब कॉट 270 की वैल्यू क्या होती है मेरे पास, 0, और कॉट थीटा की वैल्यू क्या रहेगी, cot theta minus one divide by cot 270 की वैल्यू 0 प्लस कॉट थीटा। ठीक है स्टूडेंट्स, इस तरह से अगर आप इसकी ये 0 से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या बचेगा, माइनस का 1, तो माइनस का 1 डिवाइड बाय कॉट थीटा, और कॉट रेसिप्रोकल है टेन का, तो मेरे पास आ जाएगा माइनस का टेन थीटा। ठीक है स्टूडेंट्स, इस तरह से आप इसको वेरीफाई कर सकते हैं, left hand side equal to right hand side. बाकी के पार्ट्स में, पार्ट 6 में क्या है, दोबारा कॉट 270 माइनस थीटा, ये भी आप वेरीफाई कर सकते हैं। अच्छा, पार्ट 7 देख लेते हैं। पार्ट 7 में क्या कह रहा है आपसे, cosec 360 minus theta, cosec 360 minus theta. ठीक है student, this is your part number 7। तो किसके बराबर एक प्रूव करना है, माइनस के कॉसेक थीटा के बराबर। ठीक है स्टूडेंट, अब लेफ्ट हैंड साइड मेरे पास क्या है, left hand side equal to cosec 360 degree minus theta. अच्छा, अब आप कहेंगे सर कॉसेक थीटा का तो हमने फॉर्मूला पढ़ा ही नहीं, कॉसेक अल्फा माइनस बीटा का, तो इसके लिए क्या है, मैं यहाँ पे यूज कर सकता हूँ, आपने पढ़ा होगा कॉसेक किसका रेसिप्रोकल है, कॉसेक रेसिप्रोकल है साइन का, तो 1 अपॉन साइन 360 माइनस थीटा हो जाएगा। ठीक है स्टूडेंट, इस तरह से आप कर सकते हैं। तो क्या हो जाएगा, 1 अपॉन साइन 360 माइनस थीटा, मतलब कि साइन अल्फा माइनस बीटा। तो अभी पीछे हमने फॉर्मूला इसका किया है, साइन अल्फा माइनस बीटा का फॉर्मूला क्या होता है, साइन अल्फा जो कि 360 है यहाँ पर, कॉस बीटा जो कि थीटा है यहाँ पर, फिर प्लस माइनस, यहाँ पर माइनस लगता है बिकॉज माइनस का फॉर्मूला है, फिर क्या हो जाएगा cos 360 cos alpha sine beta यानी कि साइन थीटा। ठीक है स्टूडेंट, इस तरह से आपने इसको सिंप्लीफाई कर लेना है। अच्छा, 1 अपॉन साइन 360 क्या है, 90 का इवन मल्टीपल है, मुझे पता है कि 4 नाइन का क्या होता है, 36 होता है, फोर देयर फोर इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी, 0 आ जाएगी, मुझे कैलकुलेटर में जाने की जरूरत नहीं है। कॉस थीटा आ जाएगा यहाँ पर, माइनस कॉस 360 की वैल्यू क्या है, ये इवन मल्टीपल है, और इवन मल्टीपल की वैल्यू क्या है, ये कौन सा मल्टीपल है, फर्स्ट के ऊपर 0 पे पॉजिटिव, सेकंड 2 टाइम्स 90 180, उसके ऊपर नेगेटिव, तो यह है 4 मल्टीप्लाई बाय 90, इसमें के थर्ड है तो इस पर दोबारा से पॉजिटिव आएगा, so this will be equal to 1 and sine theta. यहाँ पर आपसे कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, कैलकुलेटर भी आप यूज़ कर सकते हैं, लेकिन आपको ये चीज़ें याद होनी चाहिए। अच्छा, 1 अपॉन ये टर्म तो 0 हो गई और ये हो गया माइनस का साइन थीटा। अब मुझे पता है कि साइन किसका रेसिप्रोकल है, कॉसेक का, तो 1 अपॉन साइन किसका क्या जगह पे, उसकी जगह पे क्या लिख सकता हूँ मैं, minus cosec theta, and that is right hand side. तो इस तरह से क्वेश्चन नंबर 1 हमारा मुकम्मल हो गया। बाकी एक जो पार्ट रह गया है सेक 360 माइनस थीटा में क्या करेंगे स्टूडेंट्स आप, सेक किसका रेसिप्रोकल होता है, कॉस का, तो 1 अपॉन कॉस 360 माइनस थीटा कर देंगे। इस तरह से आप इस क्वेश्चन नंबर 1 को मुकम्मल कर सकते हैं।